खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और abp news को सब्सक्राइब कीजिए।
जुलाई 2005 में अयोध्या में हुए आतंकवादी हमले को लेकर के प्रयागराज की स्पेशल कोर्ट से आज फैसला आना है। आपको बता दें कि 15 वर्ष पहले जब ये हमला हुआ था तो उसमें पांच आतंकवादियों ने रामलला को निशाना बनाने की कोशिश की थी, जिसमें पांचों आतंकवादियों ने खुद को ब्लास्ट कर लिया था। एक फिदायीनी हमला था और इसके अलावा तीन और लोग भी मारे गए थे। हम इस वक्त खड़े हैं अयोध्या में उसी घटना स्थल के चंद कदम की दूरी पर। हमारे साथ बात करने के लिए महाराज जी हैं। महाराज जी, आप तो उस वक्त थे यहाँ पर, पूरा हमें वाकया बताएं, क्या घटनाक्रम था?
जी, सुबह नौ बजे का समय था, पाँच जुलाई 2005, और मैं इस रोड से उनवल मंदिर के कॉर्नर पर पहुंचा था। उधर से गाड़ी जब आई, मैंने अपनी आंखों से देखा, उस पर सवार लोगों को भी देखा। उन लोगों ने मुझे देख करके गाड़ी थोड़ी धीमी की थी या मोड़ हो इसलिए, और जैसे दो चार कदम मैं आगे बढ़ा तब तक गाड़ी यहाँ बैरिकेटिंग से सटी और सटते के साथ इतना तेज विस्फोट हुआ जैसे लगा कि रामकोट मुहल्ला ही आसमान में उड़ गया हो, और ऊपर बिल्कुल जैसे कुछ अंधेरा जैसे दिखाई पड़ा और कुछ समझते देर नहीं लगी, कुछ लोगों ने चिल्लाना शुरू किया, आतंकवादी आ गया, आतंकवादी, और इतने जोरों से लोग भगना शुरू किए और फिर विस्फोट पर विस्फोट, गोलियां चलने लगी और वह स्थिति मतलब अवर्णनीय है। मैं अपनी आंखों से देखा और मैं वहां से उस रोड से किनारे से घूम करके फिर फोर्स वालों को सूचित किया। कुछ इधर से भी फायरिंग हुई, कुछ अंदर आपको उधर सामने वो बम बांधे हुए थे उसमें विस्फोट कर गए। एक तो बिल्कुल रामलला के किनारे जक गया और उसने अपना जो विस्फोट करने का यंत्र था उसे भी छोड़ दिया वो, लेकिन रामलला के टेंट पर से गिर करके नीचे वो चलाया, वो विस्फोट नहीं किया। और इसी तरह से वो पांचों मारे गए। एक उसमें पंडा था, वो उसका भी बाह और पैर अलग अलग हो चुका था और ठीक जैन मंदिर से बगल में सटा हुआ वो जगह है। वह दृश्य मतलब अयोध्या के कपाने वाली थी। फिर भी सैनिकों ने साहस नहीं छोड़ी और जो जीते थे एक दो उन लोगों को भी गोली से मारा गया।
जी, आज आज उन पर सजा का ऐलान होना है, क्या आपको लगता है क्या सजा मिलनी चाहिए इन गुनाहगारों?
उन्हें उन्हें मृत्युदंड देना चाहिए। रामलला के ऊपर विस्फोट करना पूरे देश को अस्त व्यस्त करने का षड्यंत्र था और ये अयोध्या संत समिति मांग करेगी उन लोगों को फांसी की सजा होनी चाहिए। उसमें जो षड्यंत्रकारी है या उससे भी संलिप्त हो, जो जो हो, पूरे देश में जानकारी करके उन्हें सजा होनी चाहिए। हम रामलला से किसी तरह से न सुरक्षा के में समझौता करने वाले हैं, न रामलला के ऊपर आंख दिखाने वालों को बर्दाश्त करने की स्थिति में।
तो ये महाराज कन्हैया दास जी थे जो बता रहे थे उस पूरी घटना में कितनी वीभत्स घटना थी और किस तरीके से लोग मारे गए तमाम सारे, और मांग कर रहे हैं कि इन दोषियों को फांसी की सजा होनी चाहिए। कैमरामैन राजेश पांडे के साथ संजय त्रिपाठी, abp news, अयोध्या।